Afghanistan के खिलाफ Duck पर आउट हुए रोहित शर्मा, लेकिन फिर भी बनाई सेंचुरी। कल अफगानिस्तान और भारत के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था। ओपनिंग करने आए रोहित शर्मा और शुभमन गिल, दोनों के बीच में थोड़ी सी मिसकम्युनिकेशन हुई, जिसके चलते रोहित शर्मा रन आउट हो गए, वो भी जीरो पर। लेकिन फिर भी रोहित शर्मा जीरो पर रन आउट हुए, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी सेंचुरी कंप्लीट करी। अब आप सोच रहे होंगे कि रोहित शर्मा जीरो पर रन आउट हुए तो उन्होंने सेंचुरी कैसे कंप्लीट कर ली। आपको बता दें कि रोहित शर्मा ने बहुत ही खास रिकॉर्ड बनाया है और ये रिकॉर्ड विराट कोहली और एम एस धोनी भी नहीं बना पाए हैं। दरअसल रोहित शर्मा ऐसे सवे टी ट्वेंटी मैच का हिस्सा रहे जिसमें भारतीय टीम को जीत मिली। मतलब कि रोहित शर्मा ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिसने 100 टी ट्वेंटी मुकाबले जीते हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं उन खिलाड़ियों के बारे में जिन्होंने तीनों ही फॉर्मेट सबसे ज्यादा मुकाबले जीते हैं। टेस्ट की बात करें तो रिकी पॉन्टिंग 108 मुकाबले जीते हैं। वनडे की बात करें तो उसमें भी रिकी पॉन्टिंग ही है, दो सौ बासठ मुकाबले जीते हैं। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करें तो रोहित शर्मा है जिन्होंने 100 मुकाबले जीते हैं। रोहित शर्मा की लगभग एक साल बाद टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में वापसी हो रही थी, लेकिन कुछ खास ये वापसी रही नहीं। जिस हिसाब से इंटेंट दिखाया था रोहित शर्मा ने, आगे बढ़कर उन्होंने एक शॉट लगाया था, लेकिन शुभमन गिल के चलते थोड़ी सी मिसकम्युनिकेशन हो गई और वो जीरो रन पे आउट हुए। थोड़ा सा निराशाजनक था रोहित शर्मा के लिए भी, उनके फैंस के लिए भी, क्योंकि उनके फैंस काफी टाइम बाद उन्हें टी ट्वेंटी मोड में देखना चाहते थे, विस्फोटक मोड में देखना चाहते थे, लेकिन वो देख नहीं पाए। शुभमन गिल की गलती थी उसमें या रोहित शर्मा की गलती थी, ये कुछ क्लियर नहीं है, सबका अलग अलग अपना ओपिनियन है। लेकिन आपको बता दें कि बहुत अच्छी बात थी कि भारतीय टीम ये मुकाबला जीत गई, क्योंकि शिवम दुबे ने बहुत ही शानदार पारी खेली, विकेट भी चटकाए, रन भी बनाए, 60 रन बनाए उन्होंने भारतीय टीम के लिए शिवम दुबे ने। और रोहित शर्मा उनकी तारीफ करते हुए भी नजर आए मैच के बाद, बहुत ही अच्छी पारी खेली। और अब, अब लोग ये भी बोल रहे हैं कि शिवम दुबे हार्दिक पांड्या का बेस्ट रिप्लेसमेंट हो सकते हैं जब तक हार्दिक पांड्या फिट नहीं हो जाते। लेकिन फिलहाल रोहित शर्मा ने भी सोचा होगा कि इतने दिनों बाद वापसी हो रही है तो कम से कम अर्धशतक या उस वो भी नहीं तो 30 35 40 रन का कॉन्ट्रीब्यूशन अपनी टीम के लिए दे के जाएं। लेकिन वहां पे मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। हालांकि मैच के बाद रोहित शर्मा ने बोला भी कि ये सारी चीजें होती रहती है, लेकिन मैं और शुभमन गिल यही चाहते थे कि टीम इंडिया मैच जीते, जो कि टीम इंडिया मैच जीत चुकी है। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।